Digvijay Singh को jyotiraditya scindia को कड़ी चेतावनी। congress से scindia को गद्दारी पड़ सकती है महाराज को भारी। एमपी विधानसभा चुनाव में गद्दार और ईमानदार के बीच मुकाबला। मध्य प्रदेश में मतदान करीब है। 17 नवंबर को मतदान होना है। मतदान से ठीक पहले राजनीतिक दलों ने प्रदेश में चुनावी रैलियों और प्रचार प्रसार में पूरी ताकत झोंक रखी है। इस समय प्रदेश में राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है। इसी बीच एमपी के पूर्व मुख्यमंत्री और congress के वरिष्ठ नेता digvijay singh ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए jyotiraditya scindia को कड़ी चेतावनी दे डाली है। digvijay singh ने बीजेपी पर एमएसएन यानी महाराज शिवराज और नाराज वाला वार भी किया है। सिंह ने कहा, मध्य प्रदेश में बीजेपी तीन गुटों में बंट गई है। एक गुट महाराज बीजेपी यानी jyotiraditya scindia का है, दूसरा शिवराज बीजेपी यानी सीएम शिवराज सिंह चौहान और तीसरा नाराज बीजेपी यानी बागी बीजेपी है। digvijay singh यहीं नहीं रुके। सिंह ने कहा, यह चुनाव उन लोगों के बीच है जिन्होंने congress को 2020 में धोखा दिया था। यह चुनाव धनबल और जनबल के बीच है, एक गद्दार और एक ईमानदार आदमी के बीच है। 2018 में मुझे और कमलनाथ को केवल 5 महीने मिले थे, तब संगठन भी उतना तैयार नहीं था जितना होना चाहिए था। अब हमारा संगठन तैयार है। दिग्विजय ने आगे सीएम शिवराज सिंह चौहान पर हमला बोलते हुए कहा कि आज शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ बहुत आक्रोश है, चौहान के खिलाफ बहुत नाराजगी है। 2018 में उससे भी ज्यादा नाराजगी थी। बीजेपी भी आज बटी हुई है। मजदूरों को जितना नुकसान भारतीय जनता पार्टी पहुंचाई उतना कोई और संगठन नहीं पहुंचा सकता। इसके अलावा पूर्व सीएम digvijay singh ने उन कांग्रेसियों को भी चेतावनी दी जो congress छोड़कर चले गए। digvijay singh ने scindia का नाम लिए बगैर कहा, जो congress छोड़कर चले गए थे उनके लिए digvijay singh के दरवाजे हमेशा बंद रहेंगे। यानी congress के दरवाजे खुले भी तो digvijay singh का दरवाजा jyotiraditya scindia के लिए बंद ही रहने वाला है। ये digvijay singh ने क्लियर कर दिया।